Aj mane aapke sath kiya hai share gajar ka halwa, जो बिना कद्दूकस किए और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही आसानी से हलवाई जैसे बनने वाले गाजर के हलवे की रेसिपी। तो Hello dosto, welcome back in my channel with Anulekha kitchen recipe. के चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलते हैं, यहाँ लिया है मैंने एक से डेढ़ के जी गाजर, जिसे मैंने धो लिया है और इसे अब मैं छील रही हूँ। आपको इसे अच्छे से छील लेना है, इसके छिलके आप निकाल लीजिएगा और पूरे गाजर के हम इसी तरीके से पूरे छिलके निकाल लेंगे और फटाफट हम इसे काट लेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से। और आप इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिएगा, बिल्कुल एक भी गाजर छूटना नहीं चाहिए। पूरे गाजर को हम इसी तरीके से काट के कुकर में डालते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से ये रहा यहाँ गाजर का जो टुकड़ा मैंने पूरी तरह काट के कुकर में ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक ग्लास दूध। बस आपको एक ग्लास ही दूध करना है, ज़्यादा दूध मत रखिएगा, नहीं तो ये कुकर के बाहर आ जाएगा। और ये मैंने लगा दिया है सीटी, चार से पाँच सीटी मैं इसमें लगा दूँगी ताकि गाजर पूरी तरह गल जाए। तो ये देखिए यहाँ पर मेरा गाजर पूरी तरह से हो चुका है। ये देखिए कुकर में हल्का सा दूध बाहर आएगा, इससे बिल्कुल घबराइएगा मत। और ये गाजर पूरी तरह पक चुका है। ये देखिए मैं आपको निकाल के भी बताती हूँ। ये देखिए बढ़िया सा ये गल गया है। अब हम इसे कर देंगे मैश। आप या पाव भाजी जो मैशर होता है उससे भी आप मैश कर सकते हैं, या फिर डाड़ू वगैरह से भी आप इसे मैश कर लीजिएगा। तो ये हो चुका है मेरा बढ़िया सा मैश। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे कच्चे गाजर, जिसे मैंने हल्का सा कद्दूकस करके रखा है, थोड़ा सा एक, एक गाजर ही होगा लगभग। और इसे हम कर देंगे मिक्स। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप में। ये हो गया है बढ़िया सा रेडी। अब मैंने यहाँ पर अपने नेक्स्ट स्टेप में लिया है एक कढ़ाई, जिसमें मैंने तीन से चार चम्मच घी लिया है। घी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अगर आपको गाजर का हलवा बहुत पसंद है और आपको कम घी में खाना है तो आप घी की क्वांटिटी आप इसमें कम कर सकते हैं। और अगर आप घी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तब भी आप घी ज़्यादा ले सकते हैं। तो ये हो गया है घी मेल्ट। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे गाजर जो मैंने मैश करके रखा था। ये देखिए तो बढ़िया सा इसे हम पका लेंगे। वैसे ये ऑलरेडी पक चुका है तो आपको ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि ये फटाफट से पक जाए। और ये वैसे ऑलरेडी पक चुका है। अब मैंने यहाँ पर शक्कर डाल दी है और ये शक्कर आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा कि आपको कितना मीठा खाना है।
ये देखिए बढ़िया सा हम इसे भी कर देंगे मिक्स। और ये जो शक्कर डालने के बाद ये हल्का सा पानी छोड़ेगा, क्योंकि ये चीनी मेल्ट होगी तो हल्का सा इसमें पानी छोड़ेगा। तो हम इसमें अब इसे फटाफट ऐसे ही पकने देंगे। और एक ग्लास दूध इसमें, दो ग्लास दूध हमने यूज़ किया है, एक हमने कुकर में पकाते समय डाला और एक हम अभी डाल देंगे और हाई फ्लेम में इसे पकने देंगे। देखिए फटाफट हम इसे सुखाएंगे, इसे हम देर तक पकाते नहीं रहेंगे ताकि हमारा टाइम ज़्यादा ना लगे। ये देखिए आपको बस थोड़ा सा टाइम, आपको चार मिनट करीब तीन से चार मिनट आपको बस ये जो दूध और ये हमारे शक्कर हमने जो ऐड किए हैं आपको बस वही पकाने में टाइम लगेगा। और ये मैंने डाल दिया हरी इलायची का एक चम्मच पाउडर। ये आप अगर पाउडर नहीं है तो आप खड़ी इलायची भी मानदस्ताने में कूट के आराम से डाल सकते हैं। ये देखिए तो बढ़िया सा इसमें क्या आता है, बहुत बढ़िया से खुशबू आ जाती है। अब ये देखिए मैंने आपको बताया, अब ये पूरी तरह मैंने इसमें दूध और शक्कर के जो शक्कर वगैरह सबको सुखा लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी फ्रेश मलाई। बढ़िया सी एक मैंने बहुत ही फ्रेश मलाई ली है अपने घर में जो बनती है दूध वाली। अगर आप मावा यूज़ कर रहे हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं, अगर मावा डाल रहे हैं तो मलाई मत डालिएगा। अगर आपके यहाँ मावा नहीं है तो आप मलाई डाल के इसे पकाइएगा, बिल्कुल हलवाई जैसा मावे वाला ही टेस्ट आएगा आपको। तो ये हो गया बढ़िया सा, इसे भी हम सुखा लेंगे पूरी तरह। ये देखिए आपको जब तक पकाना है आ, घी ना छोड़ दे। अब मैंने यहाँ कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, बादाम, अखरोट और काजू मानदस्ताने में कूट लिए हैं हल्के हल्के से। आप अपने घर में जो भी अवेलेबल है ड्राई फ्रूट्स आप वो डाल सकते हैं, मखाने वगैरह भी डाल सकते हैं, पिस्ता डाल सकते हैं, किशमिश डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये बढ़िया सा हो गया है। अब इसे देखिए घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। ये हलवे ने अगर घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया तो आप समझ जाइए कि आपका हलवा रेडी है। ये देखिए आप साइड साइड में देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए घी छोड़ना स्टार्ट हो गया है, तो हलवा हमारा यहाँ पर रेडी है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपनी अदर वीडियोस दे दी हैं, वो भी आप वहाँ जाके पूरी वीडियोस देख सकते हैं। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। और हम इसे निकाल लेते हैं अब एक बर्तन पे। ये हो चुका है रेडी और बढ़िया सा हम इसे करेंगे फटाफट टेस्ट। ये लाइट के कारण आपको थोड़ा सा इसका कलर वाइट से दिख रहा है, पर ये है बिल्कुल रेड कलर में। तो ये मैंने निकाल लिया इसे एक बर्तन पर और इसे कर दिया है गार्निश काजू और पिस्ता से। और बढ़िया सा ये हो गया है रेडी। आप इसे खा के ज़रूर कमेंट्स करिएगा बना के कि ये कैसा बना।